जय हिंद दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel future academy 2.0 में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे गुणनखंडों पर आधारित प्रश्न। गुणनखंडों पर आधारित प्रश्न से जितने भी टाइप के क्वेश्चन बनते हैं हम उनको डिस्कस करेंगे आज की इस वीडियो में। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि लाइक कर दीजिएगा, कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट जरूर करिएगा कि वीडियो कैसी लगी। वीडियो अच्छी ना लगे तो डिसलाइक करिएगा और कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करिएगा कि वीडियो हमें किस कारण से अच्छी नहीं लगी। और छोटी सी रिक्वेस्ट और है कि चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा। चलिए बिना देर के हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे क्वेश्चन में कह रहा है कि 120 के गुणनखंडों की संख्या ज्ञात करिए, तो 120 के गुणनखंडों की संख्या ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे हम लोग, 120 का prime factor करेंगे। 120 का prime factor करेंगे तो 15 बटे 120 होता है। तो देखिए अब 15 का Factor हम लोग करेंगे तो 5 गुणे में 3 हो जाएगा, ठीक। फिर इसके बाद ये जो 8 है तो 8 को हम लोग लिख सकते हैं 2 की पावर 3 लिख सकते हैं, 8 में 2 की पावर 3 लिख सकते हैं। अब देखिए इस 5 का पावर क्या है, 1 है, 3 का पावर क्या है, 1 है, यहाँ पर 2 की पावर कितनी है, 3 है। तो देखिए गुणनखंडों की संख्या ज्ञात करना है तो जो पावर्स है इसमें 1 जोड़ दीजिएगा और इसके पावर्स में 1 जोड़ दीजिएगा, और तीन के 2 के पावर्स में 3 है तो 3 में 1 जोड़ देंगे 4 हो जाएगा। दो एक में 1 जोड़ेंगे तो 2 हो जाएगा, 1 में 1 जोड़ेंगे तो 2, गुणे का चिन्ह लगाकर 2, फिर इसके बाद 3 में 1 जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, 4। अब इन सभी का गुणा कर लेंगे, हमें गुणनखंडों की संख्या प्राप्त हो जाएगी। तो देखिए इसका दो दूना के चार, चार चौक को सोलह, सोलह हमारा राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का कि हमें गुणनखंडों की संख्या अगर पूछेगा तो 16 प्राप्त होगा। अब देखिए गुणनखंड कौन कौन से होंगे उनको देख लीजिए। जैसे 1 हो गया, 2 हो गया, फिर 3 हो गया, 4 हो गया, 5 हो गया, ये विभाजित होंगे संख्या, 1 से विभाजित, 2 से विभाजित, 3 से विभाजित, यानी 120 विभाजित होगी। 5 हो गया, फिर 6 हो गया, 7 नहीं होगा, 8 हो जाएगा, फिर इसके बाद 10 हो जाएगा, फिर 12 हो जाएगा, 15 हो जाएगा, 20 हो जाएगा, फिर इसके बाद क्या हो जाएगा 24, फिर 30 हो जाएगा, फिर 40 हो जाएगा, फिर इसके बाद 50 से तो विभाजित होगा नहीं, 60 हो जाएगा, फिर इसके बाद 120। अब देखिए गुणनखंडों की संख्या 120 आ रही कि नहीं, देखिए 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16, यानी गुणनखंडों की संख्या कितनी हो गई, एक यहाँ पर 16 प्राप्त हो रहा है और यहाँ पर भी 16 है। अब इससे एक क्वेश्चन ये बनता है कि जैसे क्वेश्चन कह देगा कि 120 के गुणनखंडों की संख्या में वर्गों की संख्या कितनी है, तो वर्गों की संख्या पूछेगा क्या, वर्गों की संख्या ज्ञात करिए। 120 में वर्गों की संख्या ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, देखिए वर्ग कितने हैं इसमें देख लीजिए, एक वर्ग तो एक हो जाएगा एक, फिर दूसरा कितना हो जाएगा चार हो जाएगा। अब कोई संख्या है वर्गों की संख्या में चार, तो इसका वर्ग ज्ञात करने के लिए इसी तरह हम लोग क्या करेंगे, Factor करेंगे, यानी 120 का Factor करेंगे तो पंद्रह बटे एक सौ बीस होता है। तो इसको हम लिख सकते हैं कितना, पाँच गुणे में तीन लिख सकते हैं, और इसको लिख सकते हैं दो की पावर तीन लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हम ये भी लिख सकते हैं कि दो की पावर दो और गुणे में दो की पावर एक, यानी वर्गों की संख्या पूछेगा तो इसके पावर्स में कितना एक, एक में एक जोड़कर हम क्या कर देंगे दो, यानी कुल वर्गों की संख्या कितनी हो जाएगी इसमें दो हो जाएगी। तो हमारा इस तरह निकाल सकते हैं। आइए दूसरे टाइप के क्वेश्चन लेते हैं, उसमें हल करते हैं, उसको कैसे हल करेंगे उसको देखिए। हम लोग दूसरे टाइप के क्वेश्चन में देख रहे हैं कि कह रहा है कि 120 के गुणनखंडों में वर्गों की संख्या ज्ञात करिए। यहाँ पर कह रहा है कि 120 के गुणनखंडों में वर्गों की संख्या, तो 120 का आप लोग क्या करिएगा, prime factor करिएगा, पंद्रह बटे एक सौ बीस होता है। ठीक, अब देखिए वर्गों की संख्या पूछा है तो इसको हम लोग लिख सकते हैं कितना, पाँच गुणे में तीन लिख सकते हैं, इसकी पावर से एक है, इसकी पावर से एक है। ठीक, फिर इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, दो की पावर तीन लिख सकते हैं। ठीक, दो की पावर तीन लिख सकते हैं। अब इस दो की पावर तीन को भी हम क्या लिख सकते हैं, दो की पावर दो और फिर गुणे में दो की पावर एक, एक लिख सकते हैं, तब भी आठ प्राप्त होगा, दो दूना के चार दूना के आठ, आठ तब भी प्राप्त होगा। तो यहाँ पर पूछा हुआ है कि वर्गों की संख्या, तो देखिए यहाँ पर इसके पावर्स में एक पावर्स लगी हुई है, तो एक में हम लोग एक जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा दो, इसमें वर्गों की संख्या कितनी हो जाएगी दो, हमारा वर्गों की संख्या हो जाएगी। अगर वर्गों की संख्या पूछेगा तो वर्गों की संख्या कितनी हो जाएगी, दो हो जाएगी। अगर यहीं पर पूछ देता, यहाँ पर वर्गों की संख्या ना देकर क्या पूछता, घनों की संख्या, तो घनों की संख्या इसी तरह आप निकालते तो तीन हो जाती। जैसे ये घन है बन रहा है ना, ये घन दो की पावर तीन, यानी दो की पावर तीन बन रहा है, तो इसकी पावर्स में एक है, फिर इसके पावर्स में एक जोड़ेंगे तो कितना प्राप्त होगा दो। तो वर्गों की संख्या या घनों की संख्या पूछेगा तो आप लोग इस तरह हल कर लेंगे। अब बात आती है कि गुणनखंडों का योग जो पूछता है, योग ज्ञात करिए, तो कैसे ज्ञात करेंगे उसको हम लोग देखते हैं। देखिए दूसरे क्वेश्चन में क्या कर रहा है, दूसरे क्वेश्चन में कह रहा है कि बहत्तर के गुणनखंडों का योगफल ज्ञात करिए। बहत्तर के गुणनखंडों का योगफल ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे हम लोग, बहत्तर का prime factor करेंगे। तो आ नौ अटे कितना होता है, बहत्तर होता है। तो हम इस नौ को क्या लिख सकते हैं, तीन की पावर दो लिख सकते हैं, तीन की पावर दो लिख सकते हैं। फिर उसके बाद इस आठ को क्या लिख सकते हैं, दो की पावर तीन लिख सकते हैं। इतना लिखने के बाद क्या करेंगे, इसको हम लोग लिखेंगे क्या, देखिए इसको लिखेंगे तीन की पावर जीरो प्लस तीन की पावर एक प्लस तीन की पावर कितना कर देंगे, तीन की पावर दो कर देंगे। अब इतना करने के बाद कोष्टक में फिर गुणे का चिन्ह लगाइएगा, इसको लिखेंगे दो की पावर जीरो प्लस दो की पावर एक प्लस दो की पावर दो प्लस दो की पावर तीन। अब इतना करने के बाद इसका हम लोग विस्तार करेंगे, तो इसके पावर्स में जीरो है तो यहाँ पर वन हो जाएगा, एक प्लस यहाँ पर देखिए तीन प्लस इसका विस्तार करेंगे तो नौ हो जाएगा। अब इतना हो गया। अब गुणे का चिन्ह है तो गुणे के लगाइएगा, क्योंकि गुणा योगफल ज्ञात करना है ना, हाँ योगफल ज्ञात करना है, तो इतना करिएगा। और फिर देखिए क्या करिएगा, ये देखिए यहाँ पर एक प्राप्त हो जाएगा, फिर फिर इसके बाद यहाँ पर दो प्राप्त हो जाएगा, फिर इसके बाद यहाँ पर चार प्राप्त होगा, फिर इसके बाद यहाँ पर सो आठ प्राप्त होगा। अब इन सभी को जोड़ेंगे तो नौ तीन बारह, बारह एक तेरह हो जाएगा। इसको हम लोग जोड़ेंगे आठ, आठ चार बारह, बारह तीन पंद्रह। अब इसका हम लोग गुणा करेंगे तो एक सौ पंचानवे हमारा राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। तो I hope दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।